क्या इलेक्शंस होने चाहिए, क्या राइट टाइम है अभी इलेक्शंस करने का?
इसी इलेक्शन की वजह से तो कश्मीर में गाना आया ना।
क्या वजह है कि संजय सराफ कुछ स्पेसिफिक लीडर्स को निशाना बना रहे हैं?
आज सईद सलाउद्दीन सईद सलाउद्दीन नहीं होता, वो मौलवी मोहम्मद यूसुफ शाह था।
आदाब, आप देख रहे हैं Daily Kashmiryat और मैं हूं अरशद डार और प्रोग्राम है ख़ास मुलाकात। एक और सियासी शख्सियत हमारे साथ आज इस प्रोग्राम में तशरीफ़ फरमा है। अक्सर नौजवानों की बात करते हैं, मंशियात को हटाने के हवाले से बात करते हैं, बेरोज़गारी को हटाने के हवाले से बात करते हैं और अक्सर लोगों की फ़रियादों को सुनते हैं और उनका अजाला करने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ मौजूद आज हैं संजय सराफ जी। संजय जी, आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे इस प्रोग्राम में।
Thank you.
अब आपकी पूरी ज़िंदगी मुझे लगता है कि सियासत में गुजरी है और लोगों को भी ये पता है कि आप लोगों की बात अक्सर करते हैं, लोगों के बीच जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, उनके दर्द को सुनते हैं और कोशिश करते हैं कि जो उनके ज़ख्म हैं उनको भरने की कोशिश करें। लेकिन 2019 के बाद सियासी माहौल ने बहुत सारी करवटें ली, लोगों ने नए दौर देखे। फ़िलहाल अगर आज के दौर की बात करेंगे तो आप कश्मीर की सियासी सूरत हाल को कहाँ पर देखते हैं?
नहीं, अगर आप आ, कश्मीर में एटमॉस्फेयर की बात करेंगे, जो हालात हमारे नेशनल, मैं तो अब नेशनल ही बोलूँगा क्योंकि आजकल वो इंडी गठबंधन में है, बहुत हमारे बड़े बड़े नेता इंडी गठबंधन में जाते हैं <coughs> तो उसमें जाने के बाद तो वो नेशनल लीडर सब बन गए। उन सब की अगर बात करें तो उनकी अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं कर पाए, इसमें कोई शक नहीं है। जो प्रेजेंट डिस्पेंसेशन है उसने एक ऐसा माहौल आज बना दिया है जहाँ पर आज आपकी मेरी घर से फ़ोन नहीं आता छः बजे कि, कि कब घर आओगे। आज दस बजे फ़ोन आता है, वो भी फ़ोन ये आता है कि आप खाना खा के आओगे या घर में खाना खाओगे। ये बहुत बड़ी बात है। आज जुम्मा के नमाज को लोग फ्री ऑफ टेंशन अब जमात में नमाज अदा करने चाहते हैं। जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग बेचारे अंदर अंदर से ही घिस गए थे कि हम लोग जुम्मा नमाज कब जमात के साथ पढ़े, जो एज़ पर रिलीजियस तरीके से जो आपके यहाँ पर है। आज कोई यूथ ऑफ माइग्रेशन नहीं करता है, जो टू सम एक्सटेंट फ्रस्ट्रेट हो जाता था जब छः बजे के बाद उसको घर वापस आना पड़ता था, डिस्टर्बेंस होती थी, घर में दस बार फ़ोन होते थे। तो मैं समझता हूँ इन सब चीज़ों से जो एक माहौल हमारी पुरानी गवर्नमेंटों के पास था, एडमिनिस्ट्रेशन वही है, ऑफिसर्स भी वही है, S S Ps, paramilitary forces वो तब भी थे आज भी है, एस एच ओज़ भी तब भी थे आज भी है। कोई पुलिस चेंज नहीं हुआ, कोई आर्मी चेंज, कोई C R P F change नहीं हुआ, लेकिन काम करने का जो तरीका था वो उन्होंने नहीं किया।
उसकी बदौलत मेरे को आज उसमें कोई शक नहीं है, मैं खुल कर कह रहा हूँ कि मेरे को ये चीज़ अच्छा लग रहा है कि आज हमें ये मैसेज नहीं आती है कि उस मोहल्ले में है हमारे किसी बच्चे को शेलिंग हो गई, शेलिंग से पथराव हो रहा था, शेलिंग से उसकी आंख गई। हमें आज कोई ये फ़ोन नहीं आता है कि <clears throat> Sanjay भाई एस एच ओ को फ़ोन करो, मेरे बच्चे को उठाया। हमें आजकल इस टाइप का फ़ोन नहीं आता है कि हमारे घर में रेड हो गई जी, हमारे बच्चे को उठाया। तो ये सब चीज़ों को देखकर तो मेरे को ठीक लग रहा है। और उससे ऊपर एक करोड़ साठ लाख टूरिस्ट आए, चाहे पॉलिटिकल पार्टी जो मर्जी बोले, एक करोड़ साठ लाख टूरिस्ट के बदले मैं समझूंगा डेढ़ करोड़ आ गए।
हम्म,
मैं दस लाख अमरनाथ जी यात्रा के लूँगा जो हर साल आते थे, दो लाख, चार लाख, पाँच लाख।
बिल्कुल। हम्म,
डेढ़ करोड़ टूरिस्ट आना कश्मीर में मिनिमम दस हज़ार रुपये खर्चा, मैं दस हज़ार तो पिनट हो गया, मैं नॉमिनल ले रहा हूँ कि अप्रॉक्सीमेटली दस हज़ार रुपये खर्चा किया उन्होंने।
लेकिन हम एक अप्रॉक्सीमेट अमाउंट अमाउंट लेते हैं। जी जी। हम्म,
पंद्रह हज़ार करोड़ मेरा दो महीने में टर्नओवर हो गया पूरे कश्मीर में।
हम्म,
मेरे स्वर्गवासी नेता ने जो रेलवे कश्मीर को दिया, मुश्किल से छः सात महीने में वो कश्मीर तक ट्रेन स्टार्ट हो जाएगी।
हम्म।
मेरे यहाँ पाँच लाख, पाँच करोड़ टूरिस्ट आएगा। पाँच करोड़ टूरिस्ट का मतलब हो गया पचास हज़ार crore at the rate of ten thousand, जबकि एक एक टूरिस्ट यहाँ पर पचास हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख, हर हम लोग, हम लोग, हाँ, हम लोग भी अगर दिल्ली जाते हैं सपोज, हम लोगों का भी खर्चा होता है, उन वो लोग बाहर आते हैं उनका भी, मैं कहता हूँ मिनिमम दस हज़ार जो पेनेट हो गया।
मिनिमम पचास साठ हज़ार तो खर्चा हो जाता है। जी जी। हम्म हम्म। मिनिमम। हम्म हम्म।
जो एक रेड़े वाला भी अगर वहाँ से आ जाता है वो भी पंद्रह बीस हज़ार खर्चा करता है।
हम्म
पाँच करोड़ टूरिस्ट मतलब हो गया पचास हज़ार करोड़, और मेरा खर्चा कुछ नहीं है, मेरे को ऊपर वाले की ब्लेसिंग है। चाहे आप अल्लाह ताला ले लो, चाहे भगवान ले लो, चाहे ग्रंथ साहब ले लो, चाहे लॉर्ड जीसस लो, उनकी ब्लेसिंग है, क्योंकि ये पीरों फ़कीरों साधु संतों की जगह है, एक नेचुरल ब्यूटी है।
हम्म
इस खूबसूरती को हम सब लोग अगर इस पर काम करने की कोशिश करें, जिससे मेरे बेरोज़गार बच्चों को रोज़गार भी मिले और साथ में हमें और एक काम करने में सब आपके माध्यम से सभी पॉलिटिकल लीडर से गुजारिश करना चाहता हूँ।
हम्म
सियासत हमने बहुत की, आप लोगों ने भी की, मैं भी चौबीस पच्चीस साल से कर रहा हूँ, आप लोग साठ सत्तर साल से कर रहे हैं।
हम्म।
क्यों ना <clears throat> जब तक इलेक्शन प्रोसेस यहाँ स्टार्ट हो जाए तब तक हम एंटी ड्रग मूवमेंट सब मिल बांट कर चलाएं।
एक संजय जी, एक अहम सवाल यहाँ पे उठता है, क्योंकि आपने कहा कि टूरिस्ट डेढ़ लाख मान लीजिए और कितना रेवेन्यू आएगा और हालात बेहतर हो गए हैं, नौजवान फ्रीली अब किसी भी जगह घूम सकते हैं, लेकिन क्या वजह है फिर इलेक्शंस के बारे में कहा जाता है कि अभी माहौल सही नहीं है या इलेक्शंस नहीं होंगे? कहाँ पे आपको लगता है कि ये चीज़ किस हद तक सही है और क्या इलेक्शंस होने चाहिए, क्या राइट टाइम है अभी इलेक्शंस करने का?
नहीं देखिए, कल Chief Election Commission of India के साथ भी किसी महिला जर्नलिस्ट ने बात की दिल्ली में कि चार स्टेटों में इलेक्शन हो रहा है, यहाँ क्यों नहीं?
हम्म
तो उन्होंने कहा एज़ पर सिक्योरिटी रीजंस। मेरे को भी लगता है कि ऑनेस्टली मैं कह रहा हूँ कि अभी हम लोग तो सत्तर साल से इलेक्शन ही ना लड़ रहे हैं। इसी इलेक्शन की वजह से तो कश्मीर में गन आया ना। जब डॉक्टर फारूक साहब ने राजीव फारूक अकॉर्ड किया, गन लाने का काम तो उन्होंने किया। आज सईद सलाउद्दीन सईद सलाउद्दीन नहीं होता, वो मौलवी मोहम्मद यूसुफ शाह था, एक टीचर था, उस्ताद था, और साथ में एक मस्जिद शरीफ में नमाज अदा करता था, उसके पीछे बीस आदमी नमाज पढ़ते थे। क्या वो पैदा हुआ था गन लेकर, पत्थर लेकर? तो डॉक्टर फारूक साहब की देन है, उसके लिए तो मैंने हर वक्त बोला, आज भी आपके माध्यम से बोला, उनको माफ़ी मांगनी चाहिए पूरे कौम से कि मेरे से गलती हो गई। राजीव फारूक अकॉर्ड किया मैंने, जिसकी वजह से मेरा गन कल्चर कश्मीर में आ गया, जिसकी वजह से यहाँ कोई बच्चा न गन लेकर पैदा हुआ था, ना पत्थर लेकर पैदा हुआ, उनकी देन है। यहाँ अगर तकलीफ है इलेक्शन की, वो पॉलिटिकल लीडर्स को है। कॉमन मैन जो है, आम आदमी से पूछिए, जो कॉमन मैन है उसको कोई लेना देना नहीं है। कॉमन मैन के लिए पीसफुल एटमॉस्फेयर चाहिए, कॉमन मैन को रोज़गार चाहिए, बेरोज़गार बच्चे को रोज़गार रोटी चाहिए, उसको कोई भी कहीं पर पुलिस अफसर बदतमीज़ी नहीं करना चाहिए, उसको कहीं पर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, उसको वो ड्रग वाले माफिया कंट्रोल में नहीं रखने चाहिए। कॉमन मैन को वो चाहिए। अगर वो कॉमन मैन को वो फैसिलिटी है, मैं समझता हूँ honestly being a political person मैं भी चाहता हूँ इलेक्शन हो, लेकिन यहाँ पर मैं समझता हूँ जब गवर्नमेंट ये कहती है कि सिक्योरिटी रीजंस है, गवर्नमेंट के पास तो इनपुट्स है। यही इनपुट तो उमर साहब के पास भी थे, फारूक साहब के पास भी थे, महबूबा साहब के पास भी थे, मुफ्ती साहब के पास भी थे, आज़ाद साहब के पास भी थे, जब वो लोग खुद आए चीफ मिनिस्टर्स थे। तो उनको पता है कहीं ना कहीं ऐसा कुछ इनपुट है जिसकी वजह से गवर्नमेंट भी ये नहीं देखना चाहती है कि जो 28, 30, 32 साल के बाद वापस एक माहौल साजगार कुछ हद तक हो गया। बीच बीच में अभी भी आप खुद देखते हैं कहीं कहीं से पता लगता है।
जी जी।
अगर माहौल कुछ साजगार अच्छा हो गया तो मेरे को लगता है गवर्नमेंट चाहती है कि अगर और छः महीने हम दे दें, साल भर दे दें, क्या फ़र्क पड़ता है, इलेक्शन ही लड़ना है ना।
जी जी।
इलेक्शन में आम जो कॉमन मैन है उस बेचारे को तो काम अपना करना है तभी रोजी रोटी मिलेगी। इनके पास तो कोई ऐसा विजन डॉक्यूमेंट है नहीं कि भाई हम इलेक्शन, वो फिर डिवीजन डॉक्यूमेंट इनका साठ सत्तर साल में आया होता। तो इसलिए मैं समझता हूँ कोई इलेक्शन को मैं समझता हूँ पर्सनली कि हमने उसको इतना ज़्यादा टूल नहीं, इसकी तकलीफ खाली उन पॉलिटिकल लीडर्स को है जिनकी कुर्सियाँ ख़त्म हो गई है, जो पावर में नहीं है, अपने पावर के लिए चाहते हैं, इनको लोगों की कोई दर्द नहीं है।
आपने रिसेंटली कहा था कि अगर इलेक्शंस होते हैं तो हम फुली तैयार हैं इलेक्शंस में कंटेस्ट करने के लिए।
ऑफ कोर्स यस यस,
कौन सी तैयारी की बात आप कर रहे हैं?
मैं कह रहा हूँ चाहे यूएलबी हो, जब काउंसिल इलेक्शन की बात थी मेरे 51 कैंडिडेट्स तैयार थे श्रीनगर में, श्रीनगर म्यूनसिपल में, वो आज भी तैयार है, कल भी तैयार रहेंगे। मैंने जब कोई पार्टी कहती है हमारे में, तो कहा आपके तैयार है, सबके तैयार है।
तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। हर एक, अगर आप भी पॉलिटिक्स में, आप देखिए you are in related with journalism, तो professionally you know your job, you know where you have to, क्या आपने बोलना है, कहाँ कैसे बात करनी है, कहाँ कैसे करना है, you know your job. Same way every politician knows कि जब भी इलेक्शन हो, जब भी कुछ हो, तो he is prepared for that. अब ठीक है, कोई जीतता है हारता है, it is a part and parcel of the game. मैंने भी इलेक्शन लड़ा, मैं हारा, how does it matter, it doesn't matter. लेकिन हम लोगों से बाहर नहीं हुए, लोगों से अलग नहीं हुए, इनकी तरह उठ के लंदन नहीं भागे। कश्मीर में गन कल्चर आया, मिलिटेंसी आया, उठ के लंदन भाग गए। कश्मीर को किसके ऊपर छोड़ा है उस वक्त इन्होंने? तो मैं समझता हूँ इनको आजकल कम से कम इलेक्शन की दुआई उतनी ज़्यादा नहीं देनी चाहिए जितनी इनको ये दुआएं देनी चाहिए कि भाई कश्मीर में पीसफुल एटमॉस्फेयर क्रिएट हो रहा है। अगर और टाइम लग जाएगा, पाँच महीने, छः महीने, आठ महीने, साल भर, तो क्या फ़र्क पड़ता है, कौन सा तूफान? हम तो सत्तर साल से लड़ ही ना लाए हैं इलेक्शन। कौन से तीर हमने मारे, कौन सा बड़ा हमने बेरोजगार, यहाँ साढ़े चार लाख अनएम्प्लॉयड यूथ है, कौन सा रोजगार दिया? अब पीसफुल एटमॉस्फेयर हो गया, अब इन्वेस्टर्स भी आएंगे। डॉक्टर फारूक साहब तो पूरे वर्ल्ड को घूमते थे, उमर साहब तो पूरे वर्ल्ड को घूमते थे, ये सब लोग कौन से दुनिया में कहां पर ये लोग नहीं गए? कोई एक रुपए का इन्वेस्टर लाए जिससे कश्मीर के बेरोजगार बच्चे को रोजगार मिले? आज ये क्या लेकर कश्मीरी यूथ के सामने जा रहे हैं कि भाई इलेक्शन लड़ो और हमें वोट डालो? भाई आज सब पढ़े लिखे हैं। आज ये जो छोटा है ना, जिसको हम छोटा खुदा साहब, छोटा भगवान, छोटा ग्रंथ साहब, छोटा लॉर्ड जीसस बोलते हैं, ये सब बताता है, सबका वजूद बताता है इसने अपने टाइम में क्या किया। उमर साहब के टाइम में एक सौ उनतीस बच्चे मारे गए, उन बच्चों के माँ बाप आज भी बेचारे रोते हैं घरों में। जब घर में उसकी माँ बर्तन में खाना डालती है तो एक बच्चे का बर्तन खाली होता है। उससे उमर साहब ने माफ़ी मांगी? पहले ये उन सब गुनाहों के लिए माफ़ी मांगे लोगों से, क्योंकि तभी मैंने कहा तब भी वही एडमिनिस्ट्रेशन, तब भी वही ऑफिसर थे, आज भी वही ऑफिसर है। आज क्यों नहीं वो हो रहा है जो तब हो रहा था? आप भी कितनी बार स्टोन पेल्टिंग में फंसे होंगे, फंसे या नहीं फंसे? इनके एमएलए हमारे, मैं अपने एरिया में जाता, इनके एमएलए पथराव करवाते थे अपने लोगों से, मैंने कम से तीन चार एफआईआर किए। तो ये सब चीज़ें जो है ना, इसलिए हम लोग कहते हैं कि अगर माहौल साजगार है, माहौल साफ सुथरा है, माहौल पीसफुल है, मेरे को लगता है कश्मीर का कौम उसमें मोर सेटिस्फाइड है। हाँ, अब उसमें देखिए हर एक चीज़ में हर एक ड्राबैक्स भी होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं। अब हम क्यों इसमें कह रहे हैं कि चलो ये जो चल रहा है ठीक चल रहा है, इसलिए क्यों जब जिंदा रहेंगे तभी ना हम लोग आसमान आसमान भी मांग सकते हैं, ये पूरी कायनात मेरी है, वो तभी मांग सकते हैं जब जिंदा रहेंगे।
कुछ आगे कर सकते हैं।
इनके माहौल में तो जिंदा ही नहीं थे।
इनके माहौल में तो पता ही नहीं था सवेरे सवेरे आप भी बताइए, आप जब घर से निकलते थे कितनी बार आपको दिन में फ़ोन आते थे घर से, ठीक है कत छुक, कहाँ पर हो बेटा, घर छुका ठीक है, किस बजे वापस, कितना जल्दी आ जाना। आज तो नहीं बोला जाता है। आज मेरे सामने हम सब बैठे हैं, कोई फ़ोन आया? मेरे को मेरी मिसेस का कम से कम दिन में पंद्रह फ़ोन आते थे, आज तो मुश्किल से वो सवेरे फ़ोन करती है या शाम को फ़ोन। तो इसलिए ये सब चीज़ें देखिए जो भी है, मैं तो I am really grateful to honourable PM and home home minister for this thing और एलजी साहब का जो प्रेजेंट डिस्पेंसेशन यहाँ काम कर रही है पीसफुल एटमॉस्फेयर के लिए। अब मैं पीसफुल के बाद अब मैं इस स्टेज पर हूँ, अब मैं डिमांड करूंगा बच्चों के रोजगार की, अब मैं डिमांड करूंगा एंटी ड्रग के लिए, अब मैं डिमांड करूंगा ड्रग माफिया खत्म होना चाहिए।
एक तरफ से तो सा, सारी चीज़ें बेहतर हो रही हैं, चाहे जी ट्वेंटी समिट यहाँ पे होना, चाहे स्मार्ट सिटी को बनाना, बेरोज़गारी की बात आप कर रहे हैं, लोगों को एम्प्लॉयमेंट जनरेट कराना, उनको एम्प्लॉयमेंट देना।
मैं कह रहा हूँ सब कुछ।
लेकिन दूसरी तरफ से कुछ लोग आपके पास आते हैं जो कहते हैं कि हम P H package P M package के अंदर नौकरी में लगे हैं, लेकिन तीन महीने से हमारी सैलरी बंद है। क्या आपको नहीं लगता है कि कहीं ना कहीं पे अभी लूप होल है या किसी सेक्टर के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है?
नहीं नहीं, किसी भी सेक्टर के साथ नाइंसाफ़ी भी नहीं होती है किसी सेक्टर, क्योंकि जब एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्टर चलता है तो ये सब छोटी मोटी, ये तो I am sorry, ये छोटी मोटी नहीं है, बहुत बड़ी बातें भी है, लेकिन ये पासान हो सकती है।
हम्म हम्म।
ये सब कुछ इश्यूज देखिए, आज अभी मैं उनके साथ पीएम बच्चों बच्चों हाँ वो वो आया था, मैं उनको लेकर गया, डीसी साहब की नॉलेज में ही नहीं था।
मैं वही बात करूं क्योंकि वो वफद आपके पास भी आया था तो जी जी। हम्म हम्म।
Let me be honest, DC साहब को पता ही नहीं थी कि बच्चों को सैलरी नहीं मिली, हाँ सैलरी नहीं मिली है।
तीन महीने से सैलरी बंद है। हम्म हम्म।
तो ये सब चीज़ें हर वक्त होती है, ऐसा नहीं है बजटिंग इश्यूज होता है, कभी कभार ट्रेजरी में फंड्स लेट आ जाते हैं, बट ये बच्चे बेचारे वेट करते रहे, शायद आ जाएगा कल आएगा। जब अब इनको पानी सिर के ऊपर, अभी देखो आपको मैं आप एक खुशखबरी सुनाऊं, हम डीसी साहब के पास गए, अभी वो बच्चे मेरे को वापस फ़ोन कर रहे थे, सर सैलरी हमारी ट्रांसफ़र हो गई with in half an hour. तो अब इसको क्या बोलेंगे आप,
ये तो पॉजिटिव चीज़ है, जो चीज़ अप्रिशिएट करनी चाहिए हम।
है ना? जो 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 जब वहां उनको पता लगा कि सैलरी नहीं मिल रही है, हम लोग गए सर सैलरी नहीं मिल रही, अच्छा क्यों नहीं मिल रही है, पता नहीं सर।
जी जी। हम्म हम्म। क्या हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि मिसकम्युनिकेशन है क्योंकि जो अथॉरिटीज़ है उन तक सही बात नहीं पहुंचाई जा रही है?
नो नो, मैं मैं इस मिसकम्युनिकेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कहीं कहीं पर लूप होल्स है, हम नहीं कह रहे, वो सबको पता, एलजी साहब को भी पता है, एडमिनिस्ट्रेशन को, वो लूप होल्स आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाएंगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जिसने ढाई महीने अगर किसी ने डिलिबरेटली डिले किया, आपको क्या लगता है डीसी साहब उनको छोड़ेंगे, डीकाम साहब छोड़ेंगे? They should be punished. यहाँ एक एक एम्प्लॉई है मेरे पास आता है, I will not quote his name, government employee है, वो भी पीएम पैकेज का, चौदह महीने से उसकी सैलरी नहीं मिली है। मैंने भी चीफ इंजीनियर पीडीडी से दस बार बात किया, टेन टाइम्स, इतना तक मैंने उसको बोला, मैं आप चीफ सेक्रेटरी साहब के पास जाऊंगा और इन आपके पूरे चार पाँच आठ अफसरों को सस्पेंड कराऊंगा।
हम्म।
मतलब मैं कभी ऐसा काम नहीं करता, ना कभी इन सब चीज़ों को सपोर्ट करता हूँ, लेकिन कोई भी बच्चा
जब चीज़ें एक्सट्रीम चली जाती हैं तो
चौदह महीने से एक बच्चा कैसे घर को चला रहा होगा, उसके पेरेंट्स, फादर उसका बहुत सीरियस है, वो बीमारी में मेरे पास तीन चार बार आया और जब मेरे को मिलता उनके सामने फ़ोन करता था।
सर्वाइव कर रहा होगा। हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं कि वो बेचारा नहीं करता, तो वो भी वहां से करता था आगे, बट ये एरोगेंस है कहीं कहीं पर स्टाफ में, तो उनके अगेंस्ट कार्रवाई होती है, हो रही है और हो भी जाएगी, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट में।
हम्म।
मैं वही कह रहा हूं कि एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रांग है आज की डेट में। एडमिनिस्ट्रे अभी हम गए, हमने, मैं कह रहा हूं आपके सामने, मैं अभी आप आपके सामने अगर आप बताएं तो मैं आपके सामने फ़ोन पर, ये देखिए मैं आपके सामने करूँ, ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए।
अभी तो नो टाइम सॉर्ट आउट हो गया इशू। हम्म हम्म।
जहां एडमिनिस्ट्रेशन काम करती है ये सब चीज़ों का अप्रिसिएशन भी होना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होता है, इससे पता लगता है कि जिस ऑफिसर ने काम किया उस ऑफिसर को लगता है कि नहीं मेरी ये हो रही है, वाह वाह।
हम्म।
ये देखिए
एयरटेल हेलो ट्यून पाने के लिए स्टार और नौ दबाएं और विंक म्यूजिक ऐप इंस्टॉल करें।
कमल जी,
हाँ जी भैया।
मैं मीडिया के सामने आपसे बात कर रहा हूं, आपकी सैलरी ट्रांसफर हो गई या नहीं हो गई?
अभी तो अ, किसी किसी की हो गई और किसी की भी पेंडिंग है।
मतलब कुछ हो रही है, ट्रांसफर हो रही है, मतलब पॉजिटिव।
जी जी जी।
अभी हम डीसी साहब से मिलके आए, मेरा वही कहने का मतलब था कि जब वहां पता लगा तो काम स्टार्ट हो गया। हेलो,
बिल्कुल जी जी बिल्कुल।
ठीक है ठीक है ठीक है।
ये वही है ना, क्योंकि जब आपने पहल की, सही बात कंसर्न अथॉरिटीज तक पहुंचाई तो उन्होंने एक्शन लिया।
मैं, मैं एब्सोल्युटली मैं ये चीजें पहले भी होती थी, हम नहीं कहते पहले डिलीवर नहीं होता था, कहीं होता था कहीं नहीं होता।
जी जी। हम्म हम्म।
तो सेम वे में आज वो है कि आज डर है एक, एक ऑफिसर को इस चीज का डर है कि अगर मैं काम नहीं करूंगा, हाँ कोई पूछने वाला है।
हम्म, कि कोई पूछने वाला है। जी जी। आर्टिकल एब्रोगेशन या आर्टिकल 370 की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में चल रही है और काफ़ी उस पर डिबेट भी चला और काफ़ी चीज़ें भी सामने आई। क्या एक्सपेक्टेशंस आपकी है सुप्रीम कोर्ट से आने वाली हेयरिंग्स में?
वो तो सब ओपन था।
हम्म
मैं तो क्या बोलूँगा अब इन सब चीज़ों पर, तो मैं आ, कुछ बोल नहीं सकता हूँ। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के साथ सबजुडिशियस है, let us wait for the proper decision.
हम्म
मैं तो यही बोलूँगा कि 370 जो पार्लियामेंट से पास हुआ था, डॉक्टर फारूक साहब की मेहरबानी से, उमर साहब की मेहरबानी से, इन सब की मेहरबानी से, गुपकार गैंग की मेहरबानी से अब कोर्ट का ठप्पा लगवा देंगे ये।
हम्म।
कभी कभार अगर गवर्नमेंट यहाँ पर बन जाती, ये उसको असेंबली में उस पर डिस्कशन डिबेट कर लेते, अब ये ठप्पा भी लगवाएंगे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का, तो यही तो ये चाहते ही थे। इन्होंने 370 रखा कहाँ था? डॉक्टर फारूक साहब बोल देना उनके गवर्नमेंट में 370 था कहाँ? 370 का जो चीज़ें थी 370 में क्या उन्होंने डॉक्टर फारूक साहब ने रखा था उसको?
आप बताइए, बीजेपी ने तो खुलकर बोला था अपने एजेंडा में, उनका मैनिफेस्टो में था, भाई जब हम पावर में आएंगे हम तीन सौ सत्तर हटाएंगे, बोला था ना। इसमें आप और मेरे को उसमें जो उन्होंने बोला उन्होंने के अपने मैनिफेस्टो के हिसाब से उन्होंने किया। क्या इन्होंने अपने मैनिफेस्टो के हिसाब से उसको रोकने का काम किया? आज अगर ये सब लोग एक साथ रह गए, इससे पहले ये एक साथ क्यों नहीं रहे? जब 1996 में टू थर्ड मेजॉरिटी थी फारूक साहब के पास, क्यों नहीं परमानेंट किया इसको? आज तो ये सब लोग खड़े हो गए साथ में, हम जी एक है। ये तब एक क्यों नहीं हो गए जब यहाँ हालात ख़राब थे, इनको पता थी। और डॉक्टर फारूक साहब को आज मैं आपके मीडिया के माध्यम से बोलना चाहता हूँ, डॉक्टर फारूक साहब और उमर साहब को बोलूँ, दो दिन पहले आप ऑनरेबल पीएम के पास क्या करने गए थे, दो दिन के बाद फिर यहाँ पर क्यों तीन सौ सत्तर पैंतीस से हटा, वो जवाब तो दे, वो क्या करने गए थे पीएम के पास? पूरी पूरे सबको पता है, आप गूगल खोलिए, एवरीबॉडी नोज it, आपको भी पता है क्या करने गए थे भाई, किसी के लिए गए थे, आप हटाओ मैं साथ में हूं। अब क्यों लोगों को धोखा दे रहे हैं, हम वापस ला रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से? उनको नहीं पता है सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ, वो तो बहुत पढ़े लिखे हैं, उनको तो सब कुछ पता है। लोगों को दिखावा करने के लिए कोर्टों में घूमते रहे, अब हम वहां जा रहे हैं, अब हम यहां जा रहे हैं। कभी आपने कश्मीर में बेरोजगार बच्चों के रोजगार के लिए कुछ लाया? जो स्टील प्लांट, आप भी आप छोटे थे, मैं लेके आया, लासीपुरा में लगवाया, उमर साहब ने उसको बंद करने का काम किया, उसके बदले पांपोर में एक स्टील प्लांट खड़ा करवाया एक यूथ से। जब मैंने उसी दिन बोला कि इसकी कैपेसिटी बीस बीस करोड़ है, आपने सौ करोड़ का इसको लोन देकर उसको वो लगवा दिया स्टील प्लांट, खाली इस खुंदक में कि संजय सराफ, संजय सराफ ने घर लेना था, मैंने अपने घर के लिए लाया। मैंने स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का लगवाया था जिसमें दस हज़ार करोड़ का प्रॉफिटेबल यूनिट है और देश का था, कंट्री का था। और उसमें सबसे बड़ी बात थी कि जो सीएसआर फंड था, सीएसआर फंड से बच्चों का रोज़गार मिलता, सवेरे सात बजे निकलते, शाम को सात बजे वापस आते, पैंतीस चालीस हज़ार तनख्वाह मिलती। जो हमने बाईस सौ कुछ, बाईस सौ चालीस हज़ार कुछ था जो डायरेक्ट अपॉइंटमेंट थी, जिसमें फोर्टी सिक्स परसेंट मैंने total downtown, not only Habba Kadal, total, क्योंकि इनकी दुकानदारी बंद होती, पत्थर मारने वाले सब बंद हो जाते, वो बेचारे रोजगार मिलते, उनकी ज़िंदगी बंद आती, इनको कोई greater autonomy, self rule, autonomy, बाकी पाकिस्तान वो सब बोलने वाला नहीं होता, इन्होंने उसको चलाने नहीं दिया उसको। और जिस दिन उमर साहब ने उसको इनॉग्रेट किया, मैंने उसी दिन प्रेस में बोला, मेरे पास सब प्रेस की कटिंग है, मैंने उसी दिन, मतलब दूसरे दिन मैं प्रेस में आया, मैंने कहा उमर साहब यहाँ रॉ मटेरियल अवेलेबल नहीं है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का प्रोजेक्ट इसलिए चलेगा अगर वहां से दस रुपए का कश्मीर में पहुंचेगा, ये बनाने के बाद पंद्रह रुपए का एक शीट सपोज बनेगा, कोई भी चीज अगर सौ रुपए का पहुंचेगा डेढ़ सौ रुपए का बनेगा, ये मार्केट में वही मिलता है एक सौ बीस रुपए में, तो वो कौन खरीदता? लेकिन इसमें फिफ्टी परसेंट सब्सिडी थी, और ये बनता था पचहत्तर रुपए में, पचहत्तर रुपए government of India, steel authority of India through CSR fund ले लेती थी। पचहत्तर में बनता था, तब ये 120 के साथ कम्पीट कर लेता। अब जब रॉ मटेरियल है नहीं, आपने पांपोर के लड़के से करवाया, उसके बाद में आज उसकी लाइबिलिटी देखो एक एक सौ करोड़ से ज़्यादा है। तो ये इन्होंने मेहरबानी की यूथ के लिए या उनके साथ ज़्यादती की?
हम्म हम्म। क्या वजह है कि संजय सराफ कुछ स्पेसिफिक लीडर्स को निशाना बना रहे हैं?
नहीं, स्पेसिफिक लीडर्स की बात नहीं है, those who were at the helm of affairs. अगर मैं भी कहीं पावर में रहा होता, मैं भी अपनी बात करता। मेरा भी बहुत क्लोज रिलेटिव इनके साथ था, हुंडू साहब, पैरालाल हुंडू साहब मेरे बहुत क्लोज रिलेटिव थे, इनका बहुत बड़ा लीडर था नेशनल कॉन्फ्रेंस का, इनके साथ में हर वक्त था, मेरी मतलब मेरी फैमिली थी वो। अगर उसने भी कहीं गलत किया तो मैं उनके बारे, बट उस बेचारे ने कहीं कोई गलत काम किया नहीं था, हम उनके बारे में नहीं बोलते। इनके साथ में और दस लीडर थे, उन्होंने गलत नहीं किया।
हम्म
भाई this response, आज अगर कोई चीज़ सही हो रहा है क्रेडिट लेगा एलजी, क्रेडिट लेगा होम मिनिस्टर, क्रेडिट लेगा पीएम। कोई चीज़ गलत हो रहा है तो उन्हीं को नुकसान हो जाएगा और हम सब चीज़ें बोलेंगे। आज जब सब कुछ सही हो रहा है तो हम सही बोल रहे हैं। अगर इनके टाइम कोई चीज़ गलत हो गया, देखिए उमर साहब के टाइम एक सौ उनतीस बच्चे मारे गए, वो तो किसको, वो किसका है?
हम्म
वो रेस्पॉन्सिबिलिटी तो इसी की है ना। वहां आप और मैं तो नहीं है, स्पेसिफिक तो है नहीं, वहां आजाद साहब तो थे नहीं, या वहां और कोई लीडर तो था नहीं। तो ये सब चीज़ें भाई जो जिस टाइम जहां पर at the helm of affair जिसने काम किया है, अगर आज देश में कहीं पर भी कोई चीज़ गलत हो रहा है वो प्रधानमंत्री के नाम पर आएगा। अच्छा हो रहा है सब चीज़, जी ट्वेंटी पूरे देश में हो गया, पूरे वर्ल्ड के लीडर्स आ गए, तो प्रधानमंत्री की वाहवाही होती। गॉड फॉरबिड नहीं होता तो उनकी ये हो जाती।
काफ़ी टाइम से आप मंशियात को लेकर, ड्रग्स को लेकर काम कर रहे हैं। पहले तो आपने पार्टी लेवल पे किया और अब आप अपनी पर्सनल जो आपकी एन जी ओ है गाश मेरे ख्याल में उस कदिल सॉरी, तो उस लेवल पे आप कर रहे हैं, आप डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में भी गए हैं।
कदल कदल फाउंडेशन।
तो कितने नौजवान आपके साथ जुड़े और किस हद तक कामयाब उस मुहिम में आप रहे हैं?
नहीं देखिए, ये जो मंशियात की जो बात है, मैं तो उसके खिलाफ में आज से नहीं, आज से पंद्रह साल पहले से सबसे पहले हमने निकाला था इसमें खानियार से।
हम्म हम्म
खानियार में एक एनजीओ चलाता है, डॉक्टर साहब है, he is by profession a doctor, he is a very good friend.
hmm
उनके साथ हमने सबसे पहले निकाला था, आज से I think it is two thousand eight, दो हज़ार एट, दो हज़ार आठ या नौ की बात है।
हम्म
सबसे पहले हमने निकाला था और हमारे साथ कम से कम नियर अबाउट सौ डेढ़ सौ बच्चे थे। तो फिर हमारे ऊपर उस वक्त पानी वानी डाला गया था, फायर ब्रिगेड के थ्रू पानी डलवाया था सेक्रेटरीट के बाहर, पहली बार ऐसा हुआ था जब हम, क्योंकि हमने सेक्रेट हमने बोला था कि हम सेक्रेटरीट सेक्रेटरीट पर दावा करेंगे।
हम्म।
तो वो जो पॉसिबिलिटीज़ नहीं है, बट हम लोग सेक्रेटरीट तक पहुँचे थे, बट वहाँ से हमें फिर हम लोग सीएम से भी मिले थे उसमें। मेरा कहने का मतलब है कि मंशियात जो है, कश्मीर जैसी जगह जहाँ पीरों फ़कीरों साधु संतों की जगह, जिन्होंने तपस्या की हज़ारों साल, तब हम जैसे लोग यहाँ पैदा हुए, तो हमारी इस जगह पर मंशियात के लिए कोई जगह है नहीं।
हम्म।
तो इसलिए मैं कोशिश करता हूँ, और मेरी ये मुहिम आज से नहीं, कंटिन्यूटी में रहेगी। मेरा कोई मिशन ये नहीं है कि मैं इलेक्शन लड़ूंगा फिर जीतूंगा तो उसके बाद एमएलए बनूंगा, फिर वही चोरी डकैती जो मर्ज़ी करना है करूँ। मैंने ऊपर वाले की रहमत से मैं हमारे स्वर्गवासी नेता रामविलास जी के साथ 25 साल काम किया। वो 24 साल यूनियन मिनिस्टर थे, आज भी उनके भाई यूनियन मिनिस्टर, आज भी मैं उनके साथ में हूँ।
हम्म। हम्म।
और 24 के 24 साल मैं पूरे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डायरेक्टर रहा हूँ।
हम्म।
तो हमने ये M L A M L A बहुत छोटी चीज़ें हैं वहाँ पर। हम डायरेक्टर रहते थे पूरे गवर्नमेंट, पूरे उनतीस स्टेटों का, जिसमें तीन चार यूटी भी है, पूरे देश जहाँ मर्जी जाए हाईएस्ट लेवल ऑफ पावर के साथ बैठे हैं। तो मेरा वो मसला नहीं है, मसला हमारा है कि जहाँ मंशियात की बात है, मंशियात में मैं आपके माध्यम से आज हाथ जोड़कर पूरे कश्मीरी कौम माँ बहन से गुजारिश करना चाहता हूँ कि माँ बहन का ये बहुत बड़ा इफ़ेक्ट रहेगा कि जब भी बच्चा घर में आ जाएगा, जो छोटा बच्चा है दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं तक, जहाँ उसको I S I P S के लिए तैयारी करना है, डॉक्टर इंजीनियर बनना है, अच्छा कैरियर बनाना, अच्छा वकील बनाना है, उसकी एक्टिविटीज़ को चेक करें, बच्चे को बोले समझाए बच्चे को, क्योंकि आजकल ये जो मोबाइल है ये बहुत पॉजिटिव भी है, बहुत नेगेटिव भी है।
हम्म। उसकी एक्टिविटीज़ को चेक कर, उसकी एक्टिविटीज़ को हम्म। नेगेटिव भी है। जी जी।
तो इसके माध्यम से, क्योंकि पहले ही हमारा एक वबा बड़ी मुश्किल से, उस वबा से कुछ हद तक हम लोग बच गए।
हम्म।
उसमें जो भी जाता था अकेला वही जाता था जो उस वबा के में घुस जाता था।
इसमें पूरा ख़ानदान चला जाता है।
इसमें खानदान नहीं, इसमें पूरा मोहल्ला, पूरी सोसाइटी जाती है।
हम्म।
तो इसलिए मैं समझता हूँ हर एक घर की है, हर एक घर को इसकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके चलना पड़ेगा। ये नहीं कि मेरे घर में मेरे बच्चे बाहर पढ़ते हैं, वो नहीं है ना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एक की। और मैं आपके माध्यम से ये गुजारिश करना, जितने मौलवीज़ हैं हमारे, जब भी वो नमाज अदा करे अपने आवाज़ के साथ इस चीज़ को कोट करे।
एक इंपॉर्टेंट बात आपने कही कि जो जो मजहबी रहनुमा है और जो सोशल ऑर्गेनाइजेशन है उनका बहुत बड़ा रोल इसमें बनता है।
यस, मजहबी रहनुमा है, यस, हाँ, बहुत बड़ा रोल है, सिविल सोसाइटी का बहुत बड़ा रोल है।
लेकिन बिल्कुल, क्या आपको लगता है कि जब भी हम ये खबर पढ़ते हैं कि इतने ड्रग पेडलर्स को पकड़ा गया, इतने ड्रग पेडलर्स को पकड़ा गया, हमने अक्सर सुना है कि जो काउंसलिंग होती है वो ड्रग्स लेने वालों की होती है। क्या आपको लगता है कि ड्रग्स बेचते हैं उनकी भी काउंसलिंग होनी चाहिए
नहीं, जो ड्रग्स बेचते हैं उनके उनके खिलाफ में सज़ा होनी चाहिए, उनको कोई माफ़ी नहीं है।
सज़ा के साथ साथ? हम्म।
उसके लिए क्यों आप काउंसलिंग करेंगे, क्यों टाइम वेस्ट करेंगे? जो ड्रग बेच रहा है उसको पता है कि वो जहर बेच रहा है, जहर बेचने वाले के लिए कोई माफ़ी नहीं है।
हम्म।
मैं कहीं भी अगर कभी भी किसी एडमिनिस्ट्रेशन में आ जाऊंगा तो जहर देने वाले को तो मैं जहर ही दूंगा।
नहीं, मैं सज़ा के साथ साथ काउंसलिंग की बात कर रहा हूँ।
नहीं, वो काउंसलिंग के लायक नहीं है, उसको तो सख्त से सख्त, उसके अगर पीएसए चार चार पाँच पाँच पीएसए लगा, उसको दस साल बारह साल जेल में रखो, उसको काला पानी में डाल दो।
हम्म। हम्म।
क्योंकि वो जानबूझ कर दे रहा है। जो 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 बच्चा ले रहा है वो बच्चा इनोसेंट है।
पूरी सोसाइटी को नुकसान पहुंचा रहा है। जी जी।
प्रैक्टिकल शेप में जब बच्चा पहले सेवन्थ एट्थ नाइन्थ में, ये एक टीन एज है।
कितने केसेस आपने इस साल देखे कि माँ बाप को मारा गया, माँ को मारा गया और जितने भी सब उसके बाद फिर सबूत मिले वो एट लास्ट ड्रग्स इससे ही मिल रहे थे।
यस, हाँ, टीनेजर्स है। यस, मेरा कहने का एब्सोल्युटली मैं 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 वही कह रहा हूँ, जो टीनेजर है उसको प्रैक्टिकल शेप में नहीं पता है।
हम्म हम्म। उसको अपने सांचे में डालना बड़ा आसान होता है।
यस, उसको हाँ वो जो दे रहा है ना उसको वो ड्रग, इसलिए मैं कह रहा हूँ उसके लिए कोई माफ़ी नहीं होनी चाहिए, उसके लिए कोई काउंसलिंग नहीं होनी।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
वही हम काम जो आपने मेरे को बोला कि आप क्या कर रहे हैं, हम लोग पहले डिस्ट्रिक्ट वाइज कर रहे हैं।
जी जी। हम्म हम्म।
तो हर डिस्ट्रिक्ट में जो एक इंटेलेक्चुअल क्लास है, एक सिविल सोसाइटी का क्लास जो है, हम उन सबको जोड़ रहे हैं।
हम्म हम्म।
अभी आज जो मैं कदल फाउंडेशन के माध्यम से, क्योंकि इसको मैं पॉलिटिकल रंगत नहीं देना चाहता हूँ, क्योंकि हमारे ये पॉलिटिकल राइवलिज है हर घर का, इसलिए मैंने अपना कदल फाउंडेशन डाला कि हर एक, चाहे किसी भी पार्टी का हो, ये कदल फाउंडेशन, यस, ये कदल फाउंडेशन हर एक का है, ये कोई संजय सराफ का पर्सनल फाउंडेशन नहीं, ये सब का है।
जी जी। ये तो हर घर का मसला है, ये घर घर का मसला। इस ब्रिज पे सारे चलेंगे। जी जी। हम्म हम्म।
ये एंटी ड्रग मूवमेंट में है तो ये सब का है। तो इसलिए हम लोग चाहते हैं कि हम सब लोग मिल बांट कर इसमें, जो मैंने कहा कि हम लोग पचास साठ लोगों को जमा करेंगे, पंद्रह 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 पंद्रह, नॉर्थ की तरफ पंद्रह, साउथ में पंद्रह, सेंटर में पंद्रह, ईस्ट में पंद्रह, ये पंद्रह पंद्रह लड़के जो इंटेलेक्ट क्लास है, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, एब्सोल्युटली स्कूलों में, जो आप इंटरेक्शन की बात करें, बच्चों के साथ इंटरेक्ट करें सही, जैसे बैड टच, एक टाइम था जब हम सेक्स एजुकेशन की बात करते थे, ना ना नहीं, आज हमारी बच्चियां जो है, चाहे छोटी है बड़ी है, उनको पता है बैड टच क्या है, गुड टच क्या है।
हम्म हम्म जो मेन वहाँ पे अवेयरनेस करेंगे। जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वो सब चीज़ों की नॉलेज देना बहुत ज़रूरी है और उस पर हमें सबको काम करने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म। जी जी। संजय जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सवाल बहुत हैं लेकिन वक्त की कमी है, आप भी काफ़ी मसरूफ़ होते हैं, उसके बाद भी आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
वक्त की कमी है।
इंशाअल्लाह ज़िंदगानी रही तो और मसलों पर भी बात करेंगे और मज़ीद तफसीलन कश्मीर के जो इश्यूज़ हैं, नौजवानों के जो इश्यूज़ हैं, उनको डिस्कस करेंगे।
Thank you. कोशिश कोशिश करें हम सियासत के बाहर बात करें आगे से।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। इंशाअल्लाह ज़िंदगानी रही तो आपसे और भी मुलाकात करेंगे। फ़िलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you, God bless.
तो ये थे संजय सराफ जी। इंशाअल्लाह अगर ज़िंदगानी रही तो बहुत जल्द आपके साथ एक और शख्सियत की मुलाकात कराएंगे। तब तक दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।